Hello friends and welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो में हम डिस्कस कर लेते हैं आईओसी के स्टॉक में हम फ्यूचर एंड ऑप्शंस में काम कैसे कर सकते हैं, ऑप्शन चेन पे भी एनालिसिस करने वाले हैं, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। वॉच लिस्ट में आके सर्च बॉक्स में स्टॉक का नाम यहाँ पे सर्च करेंगे। जैसे ही हम यहाँ पे आईओसी सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद देखिए F&O पे हमें टैप करना है। जैसे ही हम यहाँ पे F&O पे टैप करेंगे, टैप करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। ऊपर में जो आप तीन देख रहे हो ये फ्यूचर्स के एक्सपायरीज, जैसे कि अप्रैल, मई और जून, और नीचे में जो आप देख रहे हो ये ऑप्शंस के स्ट्राइक प्राइसेस हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, अभी तक आपने AngleOne में demat account ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज़ करके आप फ्री में demat account भी ओपन कर सकते हैं। तो करंट मंथ के चार्ट हमें पे एनालिसिस करना है तो इस पर हम टैप करेंगे। टैप करने के बाद देखिए यहाँ पे आप इसकी करंट प्राइस देख सकते हो, नीचे में ऑप्शन चेन, चार्ट्स और स्टॉक की डिटेल्स भी आप देख सकते हो। हमें इसका चार्ट देखना है तो यहाँ पे हम चार्ट देख सकते हैं इसका। हमने जस्ट ही चार्ट पे टैप कर लिया है। हाँ देखिए दोस्तों, हमारे सामने वन डे टाइम फ्रेम में जो है करंट मंथ का फ्यूचर्स का चार्ट ओपन हो चुका है। मल्टीपल टाइम इसी लेवल पे आने के बाद में सपोर्ट ले लेकर ऊपर की ओर हमें बाउंस देखने को मिल रहा है। फर्दर तेजी हमें यहाँ पे कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। तो आप एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो बाय पे हम टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद अगर आप बाय करके होल्ड करना चाहते हैं ओवरनाइट के लिए तो कैरी फॉरवर्ड में करेंगे। Same day by same day sell करना चाहते तो आप इंट्रा डे में करेंगे। लॉट साइज की बात करेंगे तो 9750 का रहेगा। तो यहाँ पे हम वन एंटर कर लेते हैं। नीचे में लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिया है। लिमिट यानी कि आप अपने मनपसंद प्राइस पे इसको खरीद सकते हो। जैसे कि इसकी प्राइस चल रही है seventy six point sixty, sorry seventy eight point sixty. तो हम इसको अगर बाय करना चाहते हैं 75 पे तो यहाँ पे आप एंटर करेंगे। जब भी इसकी प्राइस यहाँ पे आ जाएगी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है, मार्केट रेट यानी कि जो भी इसकी करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली हमें बाय पे टच करना है। बाय पे टच करने के बाद कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम प्रोसेस रहेगी इंट्रा डे के लिए भी। दोस्तों ये तो हो गया इसका फ्यूचर्स का। अब हम डिस्कस कर लेते हैं ऑप्शंस के बारे में। तो बैक कर लेते हैं हम यहाँ से, ठीक है। अगेन सेम हमारे सामने इंटरफेस शो कर रहा है वही। तो सी यानी के कॉल होता है, पी यानी के पुट होता है। तो अभी हमारा भी इसमें बुलिश है तो हम यहाँ पे सी पे टैप करेंगे। जैसे हम इस पे टैप कर लेते हैं, यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन चेन दिखाई दे रहा होगा, उस पर हमें टैप करना है। जैसे हम इस पर टैप करेंगे हमारे सामने देखिए ऑप्शन चेन जो है इसका ओपन हो चुका है। ये कॉल साइड है, ये पुट साइड है और आप बीच में जो देख रहे हैं इसको हम कहते हैं स्ट्राइक प्राइस। दोनों साइड आपको ओ आई मीन्स ओपन इंटरेस्ट देखने को मिलेगा। अगर हम यहाँ पे 79 के स्ट्राइक प्राइस को ओपन इंटरेस्ट देखते हैं तो 44 लाख का है और यहाँ पे 8 लाख का है, मतलब कि कॉल साइड में ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट हमें बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो हम यहाँ पे इस पर टैप कर लेते हैं। जैसे हम इस पर टैप करेंगे यहाँ पे देखिए हमारे सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। आप इसका चार्ट भी देख सकते हो। हमें जस्ट ही चार्ट पे एनालिसिस किया है तो यहाँ पे सिंपली हम बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद सेम प्रोसेस रहेगी। अगर आप बाय करके होल्ड करना चाहते तो आप कैरी फॉरवर्ड में करेंगे, same day by same day sell करना चाहते तो आप इंट्रा डे में करेंगे। लॉट साइज भी सेम रहेगा। तो यहाँ पे हम वन एंटर करेंगे। नीचे में लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिया है। लिमिट यानी कि आप अपने मनपसंद प्राइस पे इसको खरीद सकते हो। जैसे कि इसकी प्राइस चल रही है 0.30, अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं 0.25 पे, तो यहाँ पे आप एंटर करेंगे। जब भी इसकी प्राइस यहाँ पे आ जाएगी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है, मार्केट रेट यानी कि जो भी इसकी करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली हमें बाय पे टच करना है। बाय पे टच करने के बाद कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम प्रोसेस रहेगी इंट्रा डे के लिए भी। दोस्तों ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में फ्यूचर एंड ऑप्शंस में एंट्री का प्लान करें तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाएं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।